भारत फिल्म में सल्मान खान ने ऐसा क्या तड़का डाला है जिसको देखने के लिए फैंस पागल हुए जा रहे हैं भारत फिल्म से सल्मान खान का कौन सा अवतार सामने आया है जो सोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है नमस्कार दोस्तों मैं गरिमा सिंग और आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे चैनल बॉलिग्राद स्टूडियोज की एक और नई वीडियो में दोस्तों सल्मान खान ईद की धमाके दार तयारी कर रहे हैं और भारत की शूटिंग को 90 दिन पूरे हो चुके हैं वही प्रोड्यूसर अतुल अगनी होतरी ने आज फिर से फिल्म के सेट से एक तस्वीर डाल कर फैंस की उत्सुपता बढ़ा दी है दर असल इस तस्वीर में सल्मान खान भले ही पूरे नहीं दिखाई दे रहे हैं लेकिन अगर कुछ दिखाई दे रहा है तो वो है उनकी सफेद दाड़ी और अब फैंस ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि आखिर ये भारत के कौन से दशक का लुक होगा गौर तलब है कि भारत में सल्मान खान कई अलग-अलग अवतार में नजर आएंगे फिल्म में वो भारत नाम के लड़के बने हैं जिसकी जिन्दगी में 1947 से लेकर 2010 तक क्या-क्या घटता है वही सब फिल्म की कहानी है दोस्तों फिल्म में सल्मान खान का साथ दे रहे हैं केट्रीना कैफ, दिशा पतानी, नोरा फतेई, तबू, जैकी श्रॉफ, सुनील ग्रॉवर, आशिव सेक और बेहत खास महमान भूमिका में वरुन्धवन फिल्म में तबू और जैकी श्रॉफ सल्मान खान के माता-पिता के रोल में नज़र आएंगे वहीं खबर है कि वरुन्धवन एक जवान धीरो भाई अमानी की भूमिका में नज़र आएंगे वहीं दोस्तो सल्मान खान की भारत एक Korean फिल्म Oh To My Father की रीमेक है फिल्म की कहानी को भारतियर रंग धंग के हिसाब से बनाया गया है और ये एक बाप और बेटे की emotional journey है और फिल्म में सल्मान खान एक बार फिर से केट्रीना कैफ के साथ रोमांस करते दिखाई देंगे दोस्तो इससे पहले सल्मान खान मैंने प्यार क्यों किया युवराज एक था टाइगर और टाइगर जिन्दा है में केट्रीना के साथ रोमांस कर चुके हैं वैसे दोस्तो भारत फिल्म से जो भी बाते सामने आ रही है उससे तो यही कहा जा सकता है कि यह फिल्म अपने फॉर्स टे में सो करोड का बॉक्स ओफिस कलेक्शन करेगी दोस्तो आपको क्या लगता है आप अपना जवाब मुझे कॉमेंट सेक्शन में दीजिए साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले और देखती रहे हमारा चैनल बॉलिगराद स्टूडियोज